मुख्या प्रतिरिधी को नरेस राम ने कहा भला बुरा थाना परिसर में हाथ जोड़ कर मांगी माफे डंड़ाई से हमारे संबादाता अमिर हसन अंसारी की रिपोर्ट परकंड मुख्याले के हरिजन टोला में लगा 200 कवी के ट्रांसफरमर खराब हो जाने के कारण हरिजन टोला के साथ साथ डंड़ाई मुख्य बजार में पिछले कई दिनों से बिजली आपूर्ती बाधित है जिससे लोग अंधेरे में रहने को वीवस हैं बिजली आपूर्ती बाधित होने के कारण इस उमस भरी गर्वी में लोगों को काफी परिसानियों का सामना करना पड़ रहा है ग्रामिर राजिस गुपता, विकास कुमार मेहता, सुरेंदर कुमार, सिल्देसवर परशाद, विवेका अनंद कुसवाह, जैकोविद परशाद, उमेस राम, विकास राम सहित कई अन्य लोगों ने बताया कि हरजन टोला और बजार टोला मिला कर एक ही ट्रांसफर्मर है, जिसमें आए दिन कुछ न कुछ खराबी होती रहती है, और अभी या पूरी तरह से जल चुकी है ट्रांसफर्मल जर जाने से कारण इस टोले में इस भीशन गर्मी में बिजली आपूर्ती बादित हो गया है, जिस कारण हमारे घर के बच्चे अच्छी तरह से पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, बताया कि इतनी भयंकर गर्मी में एल्ट्रोनिक उपकरन रहते हुए भी रा अबियंता तथा मुकिया को आवेदन देकर अबिलाम उक्त ट्रांसफर्मर को बदलने की मांग की है, इधर ग्रामिनों के द्वारा शिकायत मिलने पर मुकिया प्रतिनी थी, महेस राम जब उक्त टोले में जाकर ट्रांसफर्मर का मुआईना करने लगे तो उसी टोला नरेश राम द्वारा मुकिया के साथ अभधर बहबार किया गया, इसके लिखित शिकायत मुकिया प्रतिनी थी, महेस राम के द्वारा डंड़ई थाना में आवेदन देकर निया की मांग की गई है, मामले को लेकर थाना परबारी सुनिल कुमार पटेल ने बताया कि मुकिय प्रतिनिती महेस राम द्वारा आवेदन देकर नरेश राम के द्वारा अभधर बहबार करने का सिकायत तरज कराई गई है, आवेदन के आलोक में करवाई करते हुए नरेश राम को थाने में बुला कर डाट पटकार लगाते हुए पुष्ट ताज की गई, जिसमें पादर बहबार दोबारा नहीं करने की चेताओनी लीखित लेने के बाद छोड़ दिया गया, थाना परिशर में मौके पर उपमुखिया प्रतिनिधी याकोबंसारी, वाड़ सदस्य मुनाराम, ग्रामिन राम किसुन ठाकुर, विजय मेहता, सनी कुमार, लाल मुनी तो राजुराम परमोध राम सहित काफी संख्या में लोग उपस्थित थे